तो देखिए, मेरा नाम प्रमोद और आज हम बात कर रहे हैं आर कॉम मतलब A D H stocks group का बहुत बड़ा स्टॉक माना जा सकता है। और अगर आप देखें तो टॉप वॉल्यूम स्टॉक के अंदर से एक स्टॉक है, साथ ही में इसी स्टॉक को सारे रिकमेंड करते हैं। और सारे अगर देखें तो आर पावर से भी ज़्यादा आर कॉम चलता है, क्योंकि लोगों ने खूब पैसा लगा रखा है इसके अंदर। अभी तक आप देखें तो जिन्होंने सात चार सौ पे भी ख़रीदा था वो भी अभी इसी के अंदर होल्ड बैठे हैं, क्योंकि उनको आस है कि यह कंपनी अभी भी मूव करेगी। और अगर कंपनी के परफॉर्मेंस और की बात करें तो आप साफ देख सकते हैं आज के दिन जो इसको सर्किट लगा है उससे उम्मीद मनाई जा सकती है, क्योंकि जैसे मैं बता रहा था कल के वीडियो में कि कल इसको अपर सर्किट लगना लग सकता है, वैसे ही आज के दिन इसको अपर सर्किट लग चुका है। अगर पिछले पाँच दिन की बात करें तो गिरावट में चल रहा था स्टॉक, एक महीने की बात करें तो जस्ट बराबर पे ही आ चुका था ज़ीरो, क्योंकि 3.15 पे था और 3.5 पे मतलब गिरावट ही हो चुकी थी, लेकिन स्टॉक ने कमबैक किया आज के दिन। और जैसे देख सकते हैं छः महीने में ये क्यों कमबैक आया, जो इसकी न्यूज़ आई है, साथ ही में रिलायंस कैपिटल की भी न्यूज़ आई है, तो जो इसके बाकी स्टॉक थे आर पावर और सभी सर्किट में जा चुके हैं ऊपर वाले में। और ये सर्किट में तो नहीं है लेकिन मूव कर रहा है, लेकिन एक अच्छे खासे अपवर्ड मूव के अंदर बैठा है। साथ ही में आप अगर इसकी बात करें फाइनेंशियल की, अगर हम इसकी बात कर ही लेते हैं इस टाइम, तो फाइनेंशियल पे आप देख सकते हैं साफ इस टाइम कुछ ज़्यादा परफॉर्मेंस आया नहीं और इसकी अर्निंग आ चुकी थी अभी। तो अगर इसके माने जाए तो इतना खास अर्निंग के बाद भी इसने अच्छा परफॉर्मेंस दिया है इस स्टॉक ने, और पाँच परसेंट एक कम बात नहीं होती एक नॉर्मल स्टॉक होल्डर्स के लिए। और अगर बात करें इसकी आज की परफॉर्मेंस, तो आज के दिन ये गिरावट में ज़रूर था, लेकिन फिर इसने जो कमबैक की वो एक बहुत बड़ी, अगर दस परसेंट तक माना जा सकता है उस कमबैक को। तो आज का वीडियो इतना ही था, अगर आपको पसंद आया तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना।